आपके पास lava blaze 1x 5g है या फिर ब्लेज सीरीज़ का कोई और फ़ोन है तो यहाँ पे आप थ्री फिंगर से screenshot kaise le सकते हैं, जैसे कि देख सकते हैं। आवाज़ आ रही है ना ऐसे थ्री फिंगर से screenshot लेने से, तो अगर ये नहीं आ रही है screenshot तो इसके लिए आप जाएंगे सेटिंग पे, स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा स्पेशल फंक्शन का, आप इस पर क्लिक कर लेंगे। three finger screenshot का ऑप्शन आपका इनेबल रहना चाहिए। बाय डिफ़ॉल्ट अगर ये ऑफ है तो screenshot नहीं आएगा, ऑन कर लेंगे तो screenshot आ जाएगा। अब screenshot आता है तो यहाँ पे आपको पेन का ऑप्शन मिल जाता है जिसमें आप एडिट कर सकते हैं इसको, इसके कलर्स वगैरह को चेंज कर सकते हैं, ऐसे क्रॉप कर सकते हैं, एडजस्ट कर सकते हैं, फ़िल्टर लगा सकते हैं अलग-अलग, ऐसे करके मार्कअप कर सकते हैं, सॉरी मार्कअप कर सकते हैं, जैसे कि ऐसे कर दिया, कुछ लिखना है तो वो लिख दिया, हाईलाइट कर दिया किसी चीज़ को, डन। ऐसे करके आप इसको एडिट भी कर सकते हैं और सेव कॉपी कर लेंगे तो आपका ये सेव हो जाएगा। अब एक चीज़ और आ जाती है यहाँ पे एरो का ऑप्शन, तो इसको आप शेयर कर सकते हैं तुरंत। और यहाँ पे आपका एक लॉन्ग screenshot का ऑप्शन आ जाता है, जैसे कि आपने क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लिया या फिर कुछ और, तो लॉन्ग screenshot आता है उस पर, इस पर काम करेगा ये, इस पर क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं इसको आप ऐसे करके बड़ा कर सकते हैं, ठीक है। अब इसके बाद सेव कर लेंगे तो ये लॉन्ग screenshot हो गया। इसी टाइप के इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए आई बटन पे क्लिक कर लेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।